तो गाइस अगर आपने हमारे सोल लेंड एपिसोड वन को नहीं देखा तो एक बाद चैनल के डिस्क्रिप्शन को जाकर चेक आउट जरूर करें या प्लेलिस्ट को भी आप चेक आउट कर सकते हैं तो चलिए आज की वीडियो की एक्पिनिशन को स्टार्ट करते हैं तो एप सबसे ज्यादा लोकप्री प्रोफेशन के बारें बताया जाता है और वो प्रोफेशन होता है सोल मास्टर का पूरे डॉलो कॉंटिनेंट में सोल मास्टर की रैंक को नौ भागों में डिवाइट किया गया है जिसमें लोवेस्ट से हाई तक है जिसमें से पहला आता है सोल स सोल एंसेस्टर, सोल किंग, सोल एंपरर, सोल सेज, सोल डॉलो और टाइटल डॉलो और जिस बंदे की कल्टिवेशन लेवल फर्स्ट से लेकर 10th rank के बीच में होती है उसे सोल स्कॉलर कहा जाता है और जैसे जैसे उसका लेवल बढ़ता जाता है उसकी सोल लेवल भी बढ़ता जाता है और वहाँ पर जो हो यह वाउ था वह ड्यूक का बेटा था और ड्यूक स्टार लियो एंपरर में काफी बड़ा पद रखता था और ड्यूक के पास एक काफी बढ़िया मार्शल सोल भी थी लेकिन यहाँ पर ड्यूक का बेटा होने के बावजूद भी जो हो यह वाउ था उसके पास कोई बढ़िया मार्शल सोल नहीं थी उसकी मार्शल सोल इस प्रीट आइस थी लेकिन इस प्रीट आइस के बारे में किसी को भी पता नहीं था इस पूरे मार्शल सोल को दो काटेगरी में डिवाइट किया गया था लेकिन इन दोनों काटेगरी में स्प्रीट आइस नहीं आती थी और जो हुआ ये वाउ था वह एक नोकरानी का बेटा था जिसके काण उसके मार्शल सोल पर किसी ने ज्यादा ध्यान नहीं दिया और ये डिकलेर कर दिया कि उसका मार्शल सोल काफी ज्यादा बेकार है क्योंकि जो हुआ ये वाउ जब अपना मार्शल सोल अवैकन किया था तो उसका लेवल वन था और उसकी कल्टिवेशन स्पीड काफी ज्यादा स्लो थी अगर उसका मार्शल सोल एक दम जो हो यह वाव था वह 6 साल के उम्र में अपना मार्शल शोल अवेकन कर लिया था लेकिन वह गारश साल का हो गया था पूरे 5 साल भीच चुके थे लेकिन अभी भी वह लेवल 10 पर नहीं पहुंचा था जिसके कार्ण उसके उसकी काफिस जादा बेज़ती होती रहते थे क्यो मार्शल शोल की क्वाल्टी के बारे में पाता चलता था हो यह वाहू ड्यूक मेंशन में हर एक बंदे से तीन गुना जादा मेहनाद करता था और उसने कुछी दिन पहले लेवल 10 को पहुंचा था और जब भी कोई बंदा लेवल 10 तक पहुंच जाता था तो उसे सोल पाने के लिए उसे सोल बिष्ट को मारना पड़ता था लेकिन जो हो यह वाहू था वो एक सर्वेंट का बेटा था जिसके कान उसका कोई टीचर भी नहीं था और सोल रिंग को पाने के लिए उसे किसी ना किसी सोल बिष्ट को मारना ही पड़ेगा अगर वह ऐसा नहीं करता और उसे सोल्डरिंग नहीं मिलती है तो उसकी पावर कैसे बढ़ेगी और हुआ यवाहू को किसी भी हालत में पारफुल बनना था ताकि वह अपने मां की मौत का बादला ले सके इसलिए हुआ यवाहू अकेले ही ड्यूक मैंशन से भाग चुका था और उसने यह डिसाइड क साथ ही फॉरिस्ट में जाता था ताकि वह सोल्डिष्ट को मार सके उसका टीचर और उसका जो स्टूडेंट है वह उसके सोल्डरिंग का अपयोग करते वे लेवल 10 की आगे की कल्टिवेशन को कर सके अगर कोई बंदा ऐसा करने में शक्षम नहीं होता तो वह आगे की कमान ने जूसे दिया और उस डगर का नाम था वाइट टाइगर डगर जो उसकी मॉम ने उसे दिया था और उस वाइट टाइगर डगर को देखते हूए यह वह काफ साथ में भावंगा जते होता यह वह वह लाज लगता ही। छ दीनों से आगे बढ़ता है जा रहा था उसका नाम था ग्रेट इस्टार डाव फोरेस्ट और हुवो यवाव को एक बिश्वास था कि वह लगबक 10 साल पुराने बिश्ट को तो मारी लेगा जिससे उसे एक शोल रिंग मिल जाए और वहाँ पर हमें दिखाया जाता है हुवो यवाव काफर ज्यादा ठक चुकाता है वह एक पेड के नीचे बैड जाता और कहता है मुझे थोड़ी देर अराम कर लेना चाहिए और वहाँ पर हुआ वाव देखता है कि उसके सामने एक पॉंड है वो यवाव तुरंत अपने कपड़ें को निकालता है और उस पॉंड में नहाता और कपड़ें पड़े धोता ह वह यवाव देखता है कि वहाँ पर बहुत सारी मचलिया हैं वह यवाव को बहुती ज़्यादा भूक लगी थे क्योंकि वह एकदम बहुती चीफ खाना खा रहा था जो उसने ड्यूक मैंसेंचे चुराया था अब वो भी खतम होने के कगार परता है वह यवाव तुरंत अ ज़्यादा सौक हो जाता है क्योंकि पॉंड में उसे हर एक चीज काफी ज़्यादा स्लो काफी ज़्यादा क्लियर दिखाए दे रही थी उस पॉंड में वह लगबग 10 मचलियों को देखता है वह उन्हें साफ साफ और उनकी मुमेंट को इतना ज़्यादा वह स्लो देख र उसे वह मचलियां बहुती जादा स्लो दिखाए दे रहे थी वह ये वहाँ कहता है चलो अब मचली को भून कर यहीं पर खाता हूँ वह वह जंगल से लकडिया लाता है और उन लकडियों का प्योग करते हुआ उन मचलियों को बहुती बढ़िया तरह से भूनने लगता है मसा की काफी तेज, वो यवाव के आकर पास रुपती है, और खाती है, वा, क्या मचली की खुस्बु है, हे, क्या तुम इस मचली को मुझे बेज सकते हो, इस मचली की खुस्बु काफी ज़्यादा बढ़िया है, तुम जो बोलोगे मैं तुमे वद दे दूंगी, तो वहाँ पर मचलिया नहीं बेच सकता, मुझे भी भूक लगी है, मैंने भी इन मचलियों को भूना है, वैसे आप चाहें तो मैं आपको सेर कर सकता हूँ, तो वहाँ पर वो लड़की तुरां तुन मचलियों पर टूट पड़ती है, उसके साथ जो आया हुआ लड़का होता है, आरे तु उस लड़की के साथ आया हुआ लड़का होता होता है, ब्रदर तुम भी मचलियों पर टूट पड़ वरना यह भूक लड़की सारी चीजे वैसे ही खा जाएगी, वहाँ पर वो जो लड़की होती है, अपनी दोस की तरफ एकदम गुसे से देखती है, तो बंदा काता आरे मैं मजाग कर रहा था, ब्रदर तुम क्या देख रहे हो, तुम भी खाओ, और वह लड़की तीनों लोग मिलकर उन दसों मचलियों को कुछी देर में समाप्त कर लेते हैं, वह लड़की खड़ी होती है, और नदी के पानी में ही अपना मूध होती है, और वहाँ पर वह वो मुझे काम है, तो वहाँ पर तैंग या काती है, तुम किस तरफ जा रहे हो, और तुम कुछ मेरी मदद चाहिए, तो बताओ, हम लोग सोल मास्टर्स हैं, और हम रारी रैंक भी हाई है तुम से, तो वहाँ पर वह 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 तुरंत माना कर देता है, और कहता है, मैं चलता हो, और ही वो वाओ, एक तरफ जाने लगता है, तभी जो वो ब्यूटिफूल लड़की तैंग वाँ होती है, वो बेई-बेई से कती है, क्या एडिया है, क्या हम इसे अपने सेक्ट में जॉइन कर लें, ये लड़का काफी जादा इसके कपड़ों से गरीब भी लगता है, मेर एसे को अपनी सेक्ट में जॉइन कैसे कर सकते हैं, तभी वहाँ पर जो तैंग वाँ होती है, वो कती है, अरे ये लड़का किस तरफ जा रहा है, तभी बेई-बेई कता है, अरे ये तो स्टार डियो फॉरिस्ट की तरफ जा रहा है, तो वहाँ पर तैंग वाँ कती है, क्य इस्टार डियो फॉरेस्ट की तरफ जा रहा है लेकिन यह क्या पागल हो चुक है वहाँ पर तो कई सारे सोल बीष्ट रहते हैं और इसकी पावर को देखकर ऐसा नहीं लगता है कि उन सभी बीष्ट का सामना कर पाएगा भी या नहीं और इसकी कल्टिवेशन भी हाई नहीं लगती है आकीर यह स्टार डियो फॉरेस्ट की तरफ क्यों जा रहा है तभी बेई-बेई कता है मैंने इसकी पावर को शेंस किया है लेवल 10 पर है किया यह सोल्ड रिंग को हाशिल करने के लिए जा रहा है तभी तैनवा कते क्या यह सोल्ड रिंग को हाशिल करने के लिए वो भी बिना किसी टीचर के साथ किया यह ऐसा कर पाएगा भी है नहीं इसकी जान तो खत्र में पढ़ सकती है हमें इसकी मदद के लिए जाना चाहिए तो बेई-बेई काता है हाँ चलो मैं इस बार तुम्हारे से सामात हूं तैनवार बेई-बेई वह यह वाहू का पीछा कन करने लगते हैं और गाइस अगर आप इस टाइम करते हैं तो आपको 15 डेज का एक्ष्ट्रा सस्क्रिप्शन भी मिलेगा और इस टाइम 50 पर्शेंट आफ भी चल ला तो आप जल्दी से जान हो जाए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है उत पर क्लिक कर यह फोन नंबर् थाइर तक्यू बाइ वाइ